कि जब हम पीपीटी को एज ए विंडो कैप्चर यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे White screen आ जाता है। तो अक्सर जो सभी टीचर है उनके साथ ऐसा ही प्रॉब्लम आ रहा है, या तो यहाँ पे व्हाइट आ जा रहा है या तो दोस्तों ऐसा होता है कि यहाँ पे Black screen आ जाता है। और इस तरह से जो हमारे टीचर है वो पीपीटी को रिकॉर्ड करके अपने स्टूडेंट को नहीं पढ़ा पा रहे हैं, ठीक है। तो इसे हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो अब हम जानते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी मैं इसे क्लोज कर, इसे मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से हमने इसे डिलीट कर दिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो हमारा, अ, पीपीटी है, ठीक है, पहले हम लोग इसे स्किप कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे स्लाइड शो टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है सेटअप स्लाइड शो। आप सेटअप स्लाइड शो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन है, यहाँ पे जो बीच वाला ऑप्शन आप देख पा रहे हैं browse by an individual window, आप ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप ओके करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इस पीपीटी को आप अपने सिस्टम में प्ले कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अब मैं आता हूँ OBS में, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से विंडो कैप्चर सोर्स ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद मैं ओके करता हूँ। तो अब देखिए दोस्तों हमारा जो यहाँ पे White screen आ रहा था ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया है, ठीक है। अब मैं इसे यहाँ से ओके कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कॉर्नर से पकड़ के इसे इसमें जो है सेट कर लेंगे, ठीक है। और अगर इसे क्रॉप करने की जरूरत है तो दोस्तों आपको जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया है कि आप अल्ट की को दबा के रखें और यहाँ पे ये जो डॉट दिख रहा है आप इससे जो है इस पीपीटी को क्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। इधर से भी जो है आप बड़े ही आराम से इसे क्रॉप कर सकते हैं और इस साइड से भी दोस्तों आप अल्ट को दबा के रखेंगे और माउस से इस तरह से आप क्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और यहाँ से दोस्तों आप क्या करेंगे, इस पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है ट्रांसफॉर्म का। यहाँ पे दोस्तों आपको ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन मिलता है, इसमें जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग कर लेंगे फिट टू स्क्रीन, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये जो हमारा पीपीटी है ये हमारे स्क्रीन में फिट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे लॉक कर देंगे। ग्राफिक पेन टैबलेट से मान लिया जाए कि कुछ लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे। जैसा कि दोस्तों अभी मैंने पीपीटी में एक सेटिंग करना आपको बताया कि स्लाइड शो टैब पे क्लिक करेंगे, उसके बाद स्लाइड सेटअप में आएंगे और उसके बाद यहाँ पे जो बीच वाला ऑप्शन था, ठीक है, ब्राउज बाय इंडिविजुअल, वो सेलेक्ट करके जब हम ओके कर लेते हैं तो दोस्तों हमें यहाँ पे वो जो ऑप्शन होता है यहाँ से पेन सेलेक्ट करने का और पीपीटी पे लिखने का, वो ऑप्शन यहाँ पे हमें नहीं मिलता है। तो अब दोस्तों यहाँ पे समस्या ये आता है कि इस समस्या को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों इस समस्या को सॉल्व करने के लिए हमारे OBS में ये जो सोर्स है, ठीक है, जो कि मैं आपको दिखा पाऊंगा, यहाँ पे हमने जो है पीपीटी कैप्चर किया है और यहाँ पे दोस्तों आपको प्लस आइकन पे क्लिक करके एक सोर्स ऐड करना है जिसका नाम है व्हाइट बोर्ड, ठीक है।
यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका नाम है white board. OBS Lua white board हम अपने OBS studio में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि जो हमारे सोर्स में शो हो रहा था व्हाइट बोर्ड, ठीक है, वो हम कैसे OBS में ऐड कर सकते हैं अब वो हम जानते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और गूगल में दोस्तों आपको लिखना है, अ, OBS Lua, ठीक है, OBS Lua white board, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे है। तो जैसे ही दोस्तों आप OBS Lua white board लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा OBS Lua white board source, आप इस पर क्लिक करेंगे और ये दोस्तों सिर्फ जो है विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है। यहाँ पे आप सारे डिटेल्स यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है गो टू डाउनलोड, आप यहाँ गो टू डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो है इस तरह का पेज ओपन होगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है OBS white board Lua और ये दोस्तों जिप फाइल में आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो ये जो आपको फर्स्ट लिंक दिख रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे और ये आप अपने लैपटॉप या पीसी में डाउनलोड कर लेंगे। और इसे मैं दोस्तों डेस्कटॉप पे डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए हमारा जो है OBS Lua zip file में डाउनलोड हो गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे ये डाउनलोड हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सट्रैक्ट फाइल, ठीक है। एक्सट्रैक्ट फाइल आप इस पर क्लिक करेंगे और आपके सामने कुछ इस तरह का विंडो ओपन होगा। कहीं कुछ नहीं करना है, बस आपको ओके कर देना है, ठीक है। तो आपको क्या होगा कि इसी नाम से जो है आपको सेम इसी नाम से जो है OBS white board Lua नाम से एक फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों OBS white board Lua नाम से हमें जो है एक फोल्डर मिल गया है। अब इस फोल्डर के हम लोग अंदर जाएंगे और उसके बाद दोस्तों इन सभी सोर्स को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे, ठीक है। इन सभी सोर्स फाइल को हम लोग कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे कंप्यूटर के सी ड्राइव में जाएंगे और सी ड्राइव में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ प्रोग्राम फाइल में आना है, ठीक है। और प्रोग्राम फाइल में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा OBS studio, आप इसमें क्लिक करेंगे और इसे हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे चेक टिक कर लीजिएगा और कंटिन्यू कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो सोर्स फाइल हमने जो हमने जो सोर्स फाइल कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे रिफ्रेश कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग जो है, अ, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों ये जो हमारा पीसी है इसे मैंने रिस्टार्ट कर लिया है। पीसी रिस्टार्ट होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वापस से जो है आपको OBS studio open करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो है OBS studio open कर लिया है, ठीक है। और OBS studio open होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टूल टैब दिख रहा है, आप टूल टैब पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा स्क्रिप्ट्स, आप इस पे क्लिक करेंगे। और उसके बाद दोस्तों हो सकता है कि आपको यहाँ पे जो है पहले से व्हाइट बोर्ड ऐड देखने को मिले, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे सिस्टम में तो यहाँ पे नहीं आया है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करूँगा और उसके बाद दोस्तों हमें ये जो है इस फोल्डर में लेकर के आएगा जहाँ पे हमने उस फाइल को कॉपी पेस्ट किया है, यानी कि लोकल सी में जा करके, यानी कि लोकल सी ड्राइव में जा करके, प्रोग्राम फोल्डर में जा करके और OBS studio folder में आ करके यहाँ पे हमने इसे पेस्ट किया था। तो यहाँ पे हम लोग आएंगे और यहाँ पे दोस्तों ये व्हाइट बोर्ड जो है फाइल देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसे हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ओपन कर देंगे, ठीक है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ ओपन करेंगे तो ये व्हाइट बोर्ड जो है आपके OBS में ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको इसे क्लोज कर देना है, ठीक है। और इतना करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ प्लस आइकन यानी कि सोर्स के प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए तो यहाँ पे आपको जो है ये व्हाइट बोर्ड प्लगइन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका नाम है व्हाइट बोर्ड। यहाँ पे मैं व्हाइट बोर्ड सोर्स को ऐड कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं इसे ओके कर देता हूँ। ये जब दोस्तों आप व्हाइट बोर्ड सोर्स को ऐड करेंगे तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है कि ये जो सोर्स है, व्हाइट बोर्ड जो सोर्स हमने यहाँ पे ऐड किया है, इसे आपको हमेशा जो है ऊपर रखना है, ठीक है। इसके नीचे में आप जितनी चाहें उतनी मर्जी जो है सोर्स ऐड कर सकते हैं, बट दोस्तों ये जो व्हाइट बोर्ड सोर्स है ये हमेशा ऊपर रहेगा, ठीक है। जब दोस्तों ये व्हाइट बोर्ड सोर्स ऐड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों ये जो भी सीन आपने यहाँ पे क्रिएट किया है उस सीन के ऊपर आप राइट क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है विंडो प्रोजेक्टर सीन, आप इस पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे ये देखिए एक सीन यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। अगर आपने यहाँ पे वेबकैम भी ऐड किया है तो ये भी आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे हम लोग क्लिक करेंगे और OBS को मिनिमाइज कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे सामने दो विंडो है, ठीक है। एक हमारा जो ये पावर पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हमारे सामने जो है ये पावर पॉइंट ओपन है और दूसरा ये जो है प्रोजेक्टर सीन, ठीक है। आप अगर इसे चाहें तो आप इस तरह से मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। दोनों विंडो में दोस्तों आपको एक अंतर देखने को मिलेगा कि ये जो आप देख पा रहे हैं ये जो है OBS का प्रोजेक्टर सीन है, ठीक है। और उसके बाद हम थोड़ा सा जो है इसे मिनिमाइज करते हैं तो एक दूसरा जो यहाँ पे सीन दिख रहा है ये है दोस्तों पावर पॉइंट का, ठीक है। तो अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, अल्ट के साथ टैब दबाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए OBS वाले प्रोजेक्टर सीन पे आ गए हैं और जैसे दोस्तों अल्ट के साथ टैब दबाएंगे तो हम यहाँ पावर पॉइंट पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जो है पावर पॉइंट पे आ जाएंगे। अब जैसे कि दोस्तों मान लिया जाए कि यहाँ पे हम पीपीटी पे पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे हमारा जो है स्लाइड आ गया है, स्लाइड चेंज हो गया है। अब यहाँ पे मुझे लिखना है या ड्रॉ करना है और यहाँ पे कोई भी चीजें अगर हम मुझे समझाना है तो हम क्या करेंगे, अल्ट के साथ टैब दबाएंगे तो हम लोग आ जाएंगे OBS वाले प्रोजेक्टर सीन पे। और यहाँ पे दोस्तों अब हम जो भी चाहें आराम से लिख सकते हैं और समझा सकते हैं, ठीक है। अगर हमें कलर चेंज करना होगा तो सी से कलर हमने शॉर्टकट की रखा था, तो सी से जैसे हम सी दबाएंगे तो यहाँ पे अलग अलग कलर यहाँ पे आ जाएगा। फिर सी दबाएंगे तो अलग कलर आ जाएगा, फिर आप सी दबाएंगे तो अलग कलर आएगा। अगर इन सभी को डिलीट करना है तो हमने शॉर्टकट की सेट किया था डी, डी से डिलीट। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है इस व्हाइट बोर्ड प्लगइन की मदद से OBS से जो है आप पीपीटी में बड़े ही आराम से लिख पाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों आ-, अब आते हैं हम लोग नए स्लाइड पे। तो यहाँ से हम जो है नए स्लाइड पे नहीं आ सकते हैं, ठीक है। तो हम पहले क्या करेंगे, जो भी चीजें हमने यहाँ पे लिखा है उसे पहले हम डी दबा करके डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अल्ट के साथ टैब दबाएंगे तो यहाँ पे हम लोग जो है पावर पॉइंट पे आ जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करके हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाएंगे। अब मुझे इसे पढ़ाना है, इसे समझाना है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, अल्ट के साथ टैब दबाना है तो आप जो है OBS प्रोजेक्ट सीन पे आ जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी चीजें आप लिखना चाहें, समझाना चाहें, समझा सकते हैं, ठीक है।
गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर हमारा मनोबल बढ़ाए। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।